नमस्कार, Books That Speak में आप सभी का बहुत स्वागत है। जब शिकारी को लगता है कि उसकी जिंदगी ठहर सी गई है तो वो एक रोमांचकारी अभियान पर जाने का फैसला करता है। वो साइकिल चलाकर Bengaluru से Delhi जाकर एशियाई खेल देखने का फैसला करता है। क्लिंग टिलिंग ऐसे करते हुए वो साइकिल पर सवार हो निकल पड़ता है अपने अभियान पर। सुनते हैं कहानी Shikari ka Cycle Abhiyaan। Original story Shikari cycling adventure by Payoshni Saraf. Hindi में अनुवाद Purnesh Kumar Tripathi. चित्रांकन Allen Shaw. प्रकाशन Pratham Books. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी Website पर जरूर आइएगा www.booksthatspeak.com। चलिए मिलते हैं शिकारी से। शिकारी एक जगह नहीं ठहर सकता है। उसे फुटबॉल, हॉकी, कबड्डी, क्रिकेट खेलना पसंद था और उसे दौड़ने और साइकिल चलाने में मजा आता था। उसका असली नाम शिव प्रकाश था, लेकिन चूंकि वो शिकारीपुर का रहने वाला था इसलिए उसके दोस्त उसे शिकारी कहकर बुलाते थे। शिकारी ने महाविद्यालय से स्नातक करने के बाद खेल सामग्री की दुकान में काम किया। इस काम में वो व्यस्त रहता था, लेकिन वो इससे उब गया था। वो खेल खेलने के लिए लालायित रहता था और हमेशा साहसी काम करने का सपना देखता रहता था। शिकारी को ऐसा लगता था कि उसकी जिंदगी ठहर सी गई है। एक दिन शिकारी ने रेडियो पर कुछ सुना। भारत एशियाई खेलों की मेजबानी कर रहा है। Delhi. शिकारी ने सोचा, मैं कभी भी Delhi नहीं गया हूं और मुझे खेल देखने जाना चाहिए। उसके दिमाग में एक शानदार विचार आया, रोमांचकारी अभियान पर जाने का विचार, साइकिल चलाने का रोमांचकारी अभियान। क्या हो अगर मैं साइकिल चलाकर Delhi जाऊं? मैंने कभी भी इतनी दूर तक साइकिल नहीं चलाई है। नए शहरों और कस्बों से गुजरते हुए यात्रा करना रोमांचक होगा। उसके दोस्त रिचर्ड ने इस यात्रा के लिए उसे अपनी साइकिल दी।
शिकारी ने अपने माता पिता की अनुमति मांगने के लिए उन्हें एक पत्र लिखा। पहले वे हिचकिचा रहे थे। ये बहुत ही लंबी यात्रा थी और उस समय कोई भी मोबाइल फोन नहीं होता था, लेकिन उसके उत्साह को देखते हुए उन्होंने उसे अनुमति दे दी। शिकारी ने अभ्यास करना शुरू किया। वो हर हफ्ते 20 किलोमीटर दौड़ता था। वो हर हफ्ते 70 किलोमीटर साइकिल चलाता था। अपनी मांसपेशियों को मजबूत बनाने के लिए वो व्यायाम करने लगा। वो रोज फल, मेवा और पनीर खाता और दूध पीता था। उसने हल्का लेकिन समझदारी से अपना सामान बांधा। उसने एशियाई खेलों के लिए टिकट खरीदे। उसने अपनी यात्रा के मार्गों का एक नक्शा बनाया। अब शिकारी इंतजार नहीं कर सकता था। अंततः वो तैयार हो गया। अक्टूबर 1982, पहला दिन, Bengaluru, कर्नाटक। एक दिन सुबह शिकारी अपनी साइकिल से Delhi जाने के लिए निकल पड़ा। उसके माता-पिता और दोस्त उसे विदा करने आए थे। शिकारी का अभियान सही मायने में शुरू हो गया। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। दूसरा दिन, गौरी बिदनौर, कर्नाटक। जब शहर के लोगों ने शिकारी को अपने सामान के साथ साइकिल पर बैठे देखा तो वे उसके चारों तरफ इकट्ठा हो गए। उन्होंने उसका बासवराज से परिचय कराया, जो पिछले साल अखिल भारतीय Cycle Abhiyaan पर गए थे। क्या आप इस यात्रा में मेरे साथ चलना चाहेंगे बासव? शिकारी ने पूछा। हाँ, बासव ने जोश से कहा। शिकारी खुश हो गया। उसे बासव का साथ पसंद था। दो दिनों में दोनों आदमी एक साथ Delhi की तरफ चल पड़े। छठवां दिन, पेनुकोंडा, आंध्र प्रदेश। शिकारी और बासव सुबह जल्दी निकल पड़े। हल्का सा नाश्ता करने के बाद उन्होंने साइकिल चलाना शुरू कर दिया। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। उन्होंने एक स्थान पर दोपहर का खाना खाया और दोबारा साइकिल पर सवार होकर आगे निकल पड़े। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। उन्होंने एक जगह पर थोड़ी सी झपकी ली तथा सूरज डूबने तक साइकिल चलाते रहे। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। दसवां दिन, कुरनूल, आंध्र प्रदेश। वे दिन भर में सौ किलोमीटर साइकिल चलाते थे। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। रात में वे रेलवे स्टेशन, अतिथि गृह, मंदिर या किसी दयालु अजनबी के घर जहां भी जगह पाते सो जाते थे। हर दिन और हर रात उनके लिए एक नया रोमांच था।
चौदहवा दिन, हैदराबाद, तेलंगाना। शिकारी और बासव ने अपने सिर पर घने बादल मंडराते हुए देखे। हवा हिस हिस करके तेज चलनी शुरू हो गई। आसमान में गड़गड़ाहट होने लगी और जोर की बारिश शुरू हो गई। जब तक वे इसे जान पाते, वे तूफान में फंस चुके थे। उन दोनों के पास रेनकोट नहीं थे। उनके दिमाग में एक विचार आया, क्यों ना हम अपने लिए रेनकोट बनाएं? हम्म, उन्होंने दुकान से प्लास्टिक की बड़ी शीटें खरीदी। उनमें बाहों और गर्दन के लिए छेद किए और आहा, एक काम चलाऊ रेनकोट तैयार। उन्होंने साइकिल चलाना शुरू किया। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। सोलहवा दिन, नागपुर, महाराष्ट्र। जब खड़ी सड़क आई तो शिकारी और बासव ने पेडल मारना बंद कर दिया तथा साइकिल को हाथ से खींचकर पहाड़ी पर ऊपर की ओर ले जाने लगे। उन्होंने जंगल की सड़क से गुजरते हुए सांप, जंगली सांड, हिरन और जंगली बिल्ली देखे। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। अठारहवा दिन, नरसिंहपुर, मध्य प्रदेश। आज बैंक में छुट्टी थी और दोनों दोस्तों के पास पैसा खत्म हो चुका था। वे थके हुए थे और भूखे भी थे। आप दोनों कहाँ जा रहे हैं? एक साइकिल की दुकान के मालिक ने पूछा। उनके बारे में सुनकर दुकान के मालिक ने उन्हें चाय और दोपहर का भोजन दिया। उन्होंने उन्हें आगे की यात्रा के लिए सौ रुपए भी दिए। अब हम आपको ये कैसे वापस करेंगे? हमारी मदद करने के लिए धन्यवाद। शिकारी की आंखों में आंसू थे। वे अपने अगले गंतव्य के लिए चल पड़े। क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। तेईसवा दिन, कहाँ? Delhi. क्लिंग टिलिंग क्लिंग टिलिंग। शिकारी और बासव इंडिया गेट से साइकिल चलाते हुए निकलते हैं। हाँ, वे भारत की राजधानी Delhi पहुंच गए। कड़ी धूप में कई दिनों तक साइकिल चलाकर तमाम कठिनाइयों का सामना करते हुए जब वे Delhi पहुंचे तो उनके पैरों का दर्द गायब होने लगा। अब Delhi और एशियाई खेल उनका इंतजार कर रहे थे।
नवंबर 1982, 27वां दिन, Delhi. एशियाई खेल बहुत धूमधाम से शुरू हुआ। दोनों दोस्तों ने मुक्केबाजी और बैडमिंटन मैच देखे। उन्होंने विश्व के खिलाड़ियों को कुश्ती और जिम्नास्टिक में भाग लेते हुए देखा। जब वे टेनिस और वॉलीबॉल मैच देख रहे थे तो खेल का शुभंकर अप्पू स्टेडियम की दीवारों से मुस्कुरा रहा था। उन्हें वजन उठाने वाले खिलाड़ियों की ताकत और तैराकों की फुर्ती पर आश्चर्य हो रहा था। भारत और दक्षिण कोरिया के बीच महिलाओं का हॉकी फाइनल मैच बहुत ही रोमांचक था। शिकारी पूरे मैच के दौरान सीट से चिपका रहा। भारत ने ये मैच जीता और वो खुशी से नाच उठा। शिकारी अब घर पर वापस जाना चाहता था। तो दोस्तों, अब मिलते हैं असली शिकारी से। ये कहानी है शिव प्रकाश होन्ना शेटर की। सन 1982 के एशियाई खेलों को देखने के लिए उन्होंने साइकिल से Bengaluru से Delhi तक का सफर तय किया। वो उस समय 25 साल के थे। हाल ही में श्री शिवप्रकाश Bengaluru में स्थित Saint Joseph boys high school के खेल सचिव के पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। धन्यवाद।